नमस्कार दोस्तों, अन्तिम प्रहार अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी मैराथन भाग पाँच में आपका स्वागत है। यह महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस प्रश्नोत्तरी में बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चनों का समावेश किया गया है। कम समय में अधिक क्वेश्चन, जो कि प्रश्न संख्या है टोटल इक्यावन, जो राजस्थान भूगोल एवं प्राकृतिक संसाधन के संपूर्ण पाठ्यक्रम से तैयार किया गया है। तो इसके प्रथम क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। हमारा प्रथम क्वेश्चन होगा, राजस्थान का थार मरुस्थल से प्रभावित क्षेत्र फल व जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? मरुस्थल से प्रभावित क्षेत्र फल व जनसंख्या का प्रतिशत कौन से ऑप्शन में सटीक आंसर है? क्षेत्रफल 50 प्रतिशत, जनसंख्या 50 प्रतिशत, क्षेत्रफल इकसठ प्रतिशत और जनसंख्या 40 प्रतिशत, क्षेत्रफल 70 प्रतिशत और जनसंख्या 60 प्रतिशत, या क्षेत्रफल 70 प्रतिशत जनसंख्या 70 प्रतिशत। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी क्षेत्रफल इकसठ प्रतिशत और जनसंख्या 40 प्रतिशत, जो कि थार मरुस्थल से प्रभावित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राधे राधे। जालोर सिवाना की पहाड़ियां बनी हैं। जालोर सिवाना की सिवाना की पहाड़ियां बनी हैं, किसकी बनी हुई है? अरावली स्लेट की, पेगमेटाइट की, या जालोर ग्रेनाइट तथा रायोलाइट की, या क्वार्टजाइट पत्थर की। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option C, option C Jalore granite तथा रायोलाइट से जालोर सिवाना की पहाड़ियां बनी हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं फ्रेंड्स। राधे राधे। अरावली पर्वत प्रकार के हैं। अरावली जो पर्वत हैं वो किस प्रकार के हैं? ज्वालामुखी, अवशिष्ट, फोल्डार या अवरोधी। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी अवशिष्ट, अवशिष्ट हमारा करेक्ट आंसर हो गया। अरावली पर्वत प्रकार है, किसका प्रकार है? अवशिष्ट का प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान के किस शहर में चिड़िया टुक पहाड़ी स्थित है? राजस्थान का कौन सा शहर है जिसमें चिड़िया टुक पहाड़ी स्थित है? जोधपुर, अजमेर, डूंगरपुर या बांसवाड़ा। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option A, option A Jodhpur जिले में चिड़िया टुक पहाड़ी स्थित है, जिसके ऊपर मेहरानगढ़ दुर्ग बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राजस्थान का पर्वतीय वागड़ क्षेत्र राज्य के किस भाग में स्थित है? जो पर्वतीय राजस्थान का पर्वतीय वागड़ क्षेत्र राज्य के किस भाग में स्थित है? दक्षिणी राजस्थान गुजरात सीमा पर, उत्तर प्रदेश की सीमा पर, मध्य राजस्थान या राजस्थान पूर्ण क्षेत्र मध्य प्रदेश से सटा इस क्षेत्र में है। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए दक्षिण राजस्थान व गुजरात सीमा पर वागड़ प्रदेश बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरवाड़ पहाड़ियां निम्नांकित भौतिक इकाइयों में से किस एक का उप विभाजन है? मेरवाड़ पहाड़ियां निम्नांकित भौतिक इकाइयों में से किस एक का उप विभाजन है? हमारे ऑप्शन है अलवर पहाड़ियां, मध्य अरावली श्रेणी, मेवाड़ चट्टानी प्रदेश या आबू पर्वत खंड। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन बी, ऑप्शन बी मध्य अरावली श्रेणी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में निम्न में से कौन से जिले मुख्यतः बीहड़ प्रभावित हैं? कौन से जिले बीहड़ प्रभावित जिले हैं? कोटा, सवाई माधोपुर, धौलपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, जैसलमेर, भीलवाड़ा, डूंगरपुर, राजसमंद, अजमेर, भीलवाड़ा और पाली। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक ए, कोटा, सवाई माधोपुर और धौलपुर जिले में मुख्यतः बीहड़ क्षेत्र है, बीहड़ क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में अधिकतम जिलों की सीमाएं स्पर्श करती हैं? राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है जिसके अधिकतम जिलों की सीमाएं स्पर्श करती है? नागौर, भीलवाड़ा, पाली या अजमेर। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option C, option C Pali. Pali जिले के सर्वाधिक जिलों की सीमा रेखाएं स्पर्श करती हैं। दोस्तों यदि आपको चैनल ने को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, क्योंकि रोजाना राजस्थान जीके और ऑल इंडिया जनरल साइंस के टेस्ट सीरीज इस चैनल पर आते हैं। इसकी सूचना तुरंत पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस अवश्य करें ताकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की किस ज़िले में बिलाली पर्वत चोटी स्थित है? राजस्थान के किस ज़िले में बिलाली पर्वत चोटी स्थित है? सीकर, अलवर, राजसमंद या जयपुर। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option B. Option B, Alwar ज़िले में बिलाली पर्वत चोटी स्थित है। कौन सी चोटी है? बिलाली पर्वत चोटी, जो कि नागौर ज़िले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूंगरपुर बांसवाड़ा राजस्थान के प्राचीन प्रदेशों में जाने जाते हैं। डूंगरपुर बांसवाड़ा को राजस्थान के प्राचीन प्रदेशों में जाने जाते हैं। हाड़ौती, मारवाड़, मांड या फिर वागड़। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, वागड़ के नाम से जाना जाता है। डूंगरपुर बांसवाड़ा को वागड़ के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं फ्रेंड्स। हमारा अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का भौगोलिक क्षेत्र लगभग किसके बराबर है? राजस्थान का भौगोलिक क्षेत्रफल लगभग किसके बराबर है? कनाडा, जर्मनी, फ्रांस या ऑस्ट्रेलिया। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option B, option B, Germany के समान, जर्मनी के क्षेत्रफल के बराबर हमारा राजस्थान का कुल क्षेत्रफल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अजबगढ़ समूह की आधारीय सेल जिन जिलों में पाई जाती है वह है, कौन कौन से जिलों में आधारीय सेल पाई जाती है? दौसा, जयपुर, पाली, सिरोही, जैसलमेर, बाड़मेर या गंगानगर और हनुमानगढ़। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option B, option B, Pali और सिरोही, पाली और सिरोही, इन दो जिलों में अजबगढ़ समूह की आधारीय सेल पाई जाती है। राधे राधे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में निम्नलिखित में से किस जिले में वार्षिक वर्षा में अधिकतम विषमता पाई जाती है? राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है जिसमें वार्षिक वर्षा में अधिकतम अंतराल पाया जाता है? ज्यादा भी हो सकती है और कम भी हो सकती है, औसत नहीं होता है। बाड़मेर, जयपुर, जैसलमेर या बाड़मेर। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, जैसलमेर जिले में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा की विषमता पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू से क्या अभिप्राय है? बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू का मतलब क्या होता है? शुष्क शीत जलवायु, शुष्क उष्ण कटिबंधीय मरुस्थल, आर्द्र या फिर अति आर्द्र, या फिर अति आर्द्र। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन चार, ऑप्शन चार, ऑप्शन चार, ऑप्शन चार कौन सा है देखिए, अति आर्द्र, अति आर्द्र, अति आर्द्र, ऑप्शन चार करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब पुष्कर की पहाड़ियों में भारी वर्षा होती है, जब पुष्कर की पहाड़ियों में भारी वर्षा होती है तो बाढ़ कहाँ आती है? पुष्कर की पहाड़ियों में भारी वर्षा होती है तो बाढ़ कहाँ आती है दोस्तों? अजमेर, सवाई माधोपुर, बालोतरा या सोजत। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option C, option C Balotra में। बालोतरा में बाढ़ कहाँ आती है? बालोतरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस ऑप्शन के बारे में बता देता हूं। सो दोस्तों सोजत जो जगह है वो मेहंदी के लिए प्रसिद्ध है और ये सोजत स्थान पाली जिले में स्थित है। किस जिले में? पाली में, और मेहंदी के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानसून शब्द किस भाषा के शब्द से बना है? मानसून शब्द किस भाषा के शब्द से बना है? फारसी, जर्मनी, अरबी या अंग्रेजी। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी अरबी। अरबी भाषा से तैयार हुआ है मानसून शब्द। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल दोमट मिट्टी पाया जाने वाला जिला है। लाल दोमट मिट्टी पाया जाने वाला जिला कौन सा है इनमें से? डूंगरपुर, बीकानेर, सिरोही या कोटा। तो फ्रेंड्स इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, डूंगरपुर जिले में लाल दोमट मिट्टी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय टिकाऊ खेती मिशन के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा उप मिशन सम्मिलित किया गया है? जो टिकाऊ खेती मिशन है इसके अंतर्गत कौन सा उप मिशन सम्मिलित किया गया है? पशुपालन, स्वास्थ्य प्रबंधन, सहकारी खेती या मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, ऑप्शन नंबर चार मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन, जो कि राष्ट्रीय टिकाऊ खेती मिशन के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान में भूरी मिट्टी का प्रसार है। राजस्थान में भूरी मिट्टी का प्रसार किस क्षेत्र में है?
बनास नदी का प्रवाह क्षेत्र, राजस्थान का दक्षिणी भाग, हाड़ौती पठार या अरावली के दोनों तरफ़ के भाग। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए, नदी का प्रवाह क्षेत्र। बनास नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है वहां की मिट्टी भूरी मिट्टी है। कैसी है? भूरी मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान के कौन से तीन जिले गहरी भूरी काली मृदा रखते हैं? कौन कौन से तीन जिले हैं जिनमें गहरी भूरी काली मिट्टी है? उदयपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा, कोटा, बूंदी और झालावाड़, भीलवाड़ा, अजमेर और टोंक, पाली, सिरोही और जालोर। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन दो, ऑप्शन नंबर बी या दो, सेकंड ऑप्शन कोटा, बूंदी, झालावाड़। इन जिलों में गहरी भूरी काली मृदा पाई जाती है। राधे राधे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से वृक्ष की पत्तियों का उपयोग बीड़ी निर्माण में होता है? कौन से वृक्ष का प्रयोग बीड़ी निर्माण में होता है? तेंदु, सागवान, पलास या फिर धोकड़ा। धोकड़ा। तो फ्रेंड्स, इनमें से जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option number A, option number A, tendu के पत्ते का प्रयोग बीड़ी निर्माण उद्योग में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में वन विभाग की स्थापना कब हुई? राजस्थान में वन विभाग की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बयासी में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ उन्यासी में, उन्नीस सौ पचास में। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचास। उन्नीस सौ पचास में राजस्थान में वन विभाग की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की किस भाग में, राजस्थान के किस भाग में शुष्क सागवान के वन पाए जाते हैं? कौन से क्षेत्र में शुष्क सागवान वन पाए जाते हैं? मध्य राजस्थान में, दक्षिणी राजस्थान में, पूर्वी राजस्थान में या उत्तरी पूर्वी राजस्थान में? तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option number B, option number B, option B, दक्षिण राजस्थान में शुष्क सागवान वन पाए जाते हैं।
दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य करें और अधिक से अधिक टेस्ट सीरीज को शेयर करें ताकि सभी लोगों को अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी है जो कि मैराथन के रूप में चल रही है, इसका फायदा हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में कटीली झाड़ियों वाले वन किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? राजस्थान में कंटीली झाड़ियों वाले वन किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? पश्चिमी सीमा पर पाकिस्तान की ओर, अरावली का पहाड़ी क्षेत्र, कच्छ क्षेत्र में गुजरात सीमा के समांतर और थार मरुस्थल और अरावली क्षेत्र के बीच। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा कटीली झाड़ियों वाले वन क्षेत्र किस में क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर था वो हो जाएगा option number D, option D, जो कि थार मरुस्थल और अरावली क्षेत्र के बीच पाया जाता है। कंटीले क्षेत्रफल वाला, कंटीली झाड़ियों का क्षेत्र थार मरुस्थल और अरावली क्षेत्र के बीच पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लूनी जवाई बेसिन को किस नाम से जाना जाता है? लूनी जवाई बेसिन को किस नाम से जाना जाता है? बांगर प्रदेश के नाम से, गोडवाड प्रदेश के नाम से, घग्गर मैदान के नाम से, या फिर दोस्तों छप्पन का मैदान के नाम से। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option B, option B Godwar Pradesh के नाम से लूनी जवाई बेसिन को जाना जाता है। राधे राधे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लूनी नदी का जल उद्गम से लेकर किस स्थान तक मीठा रहता है और उसके बाद खारा हो जाता है? लूनी नदी का जम जल उद्गम जहां से लूनी नदी का निर्माण होता वहां से लेकर कौन से स्थान तक मीठा रहता है और उसके बाद खारा हो जाता है? कैसा हो जाता है? खारा। समदड़ी, बालोतरा, सिवाना या सांचोर। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा B, option B, Balotra Barmer. Balotra Barmer के बाद में इसका जो जल है लूनी नदी का वो कैसा हो जाता है? खारा, लूना हो जाता है, लूना खारा खारा हो जाता है। इससे पहले ये नदी मीठा, इस नदी का जल कैसा रहता है? मीठा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजराल की पहाड़ियां पहाड़ियों से निकलने वाली खारी नदी निम्नलिखित में से किस अपवाह तंत्र का भाग है? बिजराल की पहाड़ियों से निकलने वाली खारी नदी निम्नलिखित में से किस अपवाह तंत्र का भाग है? बंगाल की खाड़ी का, अरब सागरीय, अनिश्चित अपवाह या आंतरिक अपवाह। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लूनी की सहायक नदी है। लूनी की सहायक नदी कौन सी है? लूनी नदी की सहायक नदी कौन सी है? जोजरी, सुकड़ी, गुहिया नहीं है दोस्तों। क्वेश्चन को मैंने भी गलत पढ़ा है। लूनी की सहायक नदी नहीं है। कौन सी नहीं है? बाकी तीन नदियाँ कैसी है? सहायक है और एक सहायक नदी नहीं है। क्वेश्चन को जबरदस्त तरीके से पढ़ना है अंतिम में जाकर, है नहीं है, सत्य या असत्य, इन चारों चीजों को बहुत ही ज्यादा अच्छी तरह से देखना है। तो कौन सी नदी नहीं है? जोजरी, सुकड़ी, गुहिया या मेंढा। तो फ्रेंड्स इनमें से जो मेंढा नदी है, मेंढा नदी है वो लूणी की सहायक नदी नहीं है। इसके अलावा जोजरी, सुकड़ी, गुहिया ये तीनों नदियाँ लूनी की सहायक नदियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मीठे पानी की झील कौन सी है? इन झीलों में से मीठे पानी की झील कौन सी है दोस्तों? लूण, करणसर जो कि बीकानेर में स्थित है, पचभद्रा बाड़मेर में, सांबर या जयसमंद झील। तो फ्रेंड्स इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option D, option D Jaisamand झील का पानी कैसा है? मीठा। कैसा है? मीठा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, माल खेत की पहाड़ियाँ राजस्थान के किस जिले में स्थित हैं? माल खेत की पहाड़ियाँ राजस्थान के किस जिले में स्थित हैं? अजमेर, सीकर, भीलवाड़ा, जोधपुर। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option B, option B Malkhet की पहाड़ियाँ सीकर जिले में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवल मेवलिया राजस्थान के किस भाग को कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। देवल मेवलिया राजस्थान के किस भाग को कहा जाता है? डूंगरपुर बांसवाड़ा के मध्य भाग को, बांसवाड़ा प्रतापगढ़ के मध्य का भाग, अजमेर भीलवाड़ा के मध्य का भाग या उपयुक्त सभी जगह। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, डूंगरपुर व बांसवाड़ा के मध्य भाग को देवल या मेवलिया नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जिला Mahi high level canal, Mahi high level canal शुद्ध पेयजल प्रोजेक्ट से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं है? कौन सा जिला नहीं है जो माही हाई लेवल केनाल शुद्ध पेयजल प्रोजेक्ट से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं है? नहीं है, इसका ज़रूर ध्यान रखना है दोस्तों, है या नहीं है, सत्य या असत्य। तो अब ऑप्शनों की ओर चलते हैं, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर या डूंगरपुर। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option D, option D Dungarpur जिला प्रत्यक्ष रूप से माही हाई लेवल केनाल शुद्ध पेयजल से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोकरा बाँध राजस्थान के किस जिले में स्थित है? टोकरा बाँध राजस्थान के किस जिले में स्थित है? झालावाड़, सवाई माधोपुर, सिरोही या बूंदी। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option C, option C Sirohi जिले में टोकरा बाँध स्थित है। टोकरा बाँध कहाँ स्थित है दोस्तों? सिरोही में, सिरोही में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में जीवन धारा योजना का संबंध किससे है? राजस्थान में किस जीवन धारा योजना का संबंध किससे है? जीवन धारा का संबंध देखिए दोस्तों, गरीबी, गरीबों के लिए बीमा, सिंचाई कुओं का निर्माण, ग्रामीण गरीबों को बिजली उपलब्ध कराना, चिकित्सा सहायता उपलब्ध कराना। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी सिंचाई कुओं का निर्माण जीवन धारा योजना से संबंधित है। जीवन धारा योजना का मतलब क्या है? सिंचाई कुओं का निर्माण करना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की सबसे वृहत सिंचाई परियोजना है। राजस्थान की सबसे वृहत बड़ी सिंचाई परियोजना कौन सी है? सबसे बड़ी चंबल परियोजना, माही परियोजना, इंदिरा गांधी नहर परियोजना या बीसलपुर परियोजना। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option C, option C Gandhi Indira Gandhi नहर परियोजना राजस्थान की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है। दोस्तों यदि आपको टेस्ट सीरीज अच्छी लग रही है तो इसमें आपको कमेंट भी करना है, जरूर आप कोई कमेंट अवश्य करें और चैनल को अधिक से अधिक शेयर जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जबरदस्ती क्वेश्चन है, घोड़ा खोज सिंचाई परियोजना राजस्थान के किस जिले से संबंधित है? घोड़ा खोज, क्या घोड़ा खोज सिंचाई परियोजना राजस्थान के किस जिले से संबंधित है? बूंदी, डूंगरपुर, कोटा या उदयपुर। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option D, option D Udaipur जिले में। उदयपुर जिले में घोड़ा खोज सिंचाई परियोजना चलती है। घोड़ा खोज किससे संबंधित है? उदयपुर जिले से। हमारा करेक्ट आंसर हो गया option D Udaipur. Next question की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राणा प्रताप बाँध कहाँ स्थित है? राणा प्रताप बाँध कहाँ स्थित है? रावत भाटा, हनुमानगढ़, मोहनगढ़ या पीरवा? तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए रावत भाटा। राणा प्रताप सागर बाँध <coughs> रावत भाटा चित्तौड़गढ़ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राधे राधे गजनेर वन्य जीव अभ्यारण्य राजस्थान के कौन से ज़िले से ज़िले में स्थित है? जो गजनेर वन्य जीव अभ्यारण्य है वो राजस्थान के कौन से ज़िले से संबंधित है? <clears throat> Churu, Sikar, Hanumangarh या बीकानेर। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, बीकानेर ज़िले में गजनेर वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाई तालाब झील राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? बाई तालाब झील राजस्थान के कौन से ज़िले में स्थित है? डूंगरपुर, झालावाड़, बांसवाड़ा या प्रतापगढ़। तो फ्रेंड्स इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, सी, बांसवाड़ा। ऑप्शन सी, बांसवाड़ा ज़िले में बाई तालाब झील स्थित है। बाई तालाब झील का संबंध कौन से ज़िले से हो गया? बांसवाड़ा ज़िले से में। बाई से बांसवाड़ा, बाई बांसवाड़ा। याद करने का शॉर्ट ट्रिक है, by Banswara, by Banswara. Next question की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांपों की शरण स्थली राजस्थान के किस अभ्यारण्य से संबंधित हैं? सांपों की शरण स्थली राजस्थान के कौन से अभ्यारण्य से संबंधित हैं? केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान, सरिस्का, फुलवारी की नाल या फिर शेरगढ़। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option D, option D Shergarh. Shergarh अभ्यारण्य सांपों की शरण स्थली है। सांपों की शरण स्थली कौन सा अभ्यारण्य है? शेरगढ़ अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में विधि द्वारा संरक्षित तथा विश्व धरोहर में शामिल अद्वितीय अद्वितीय पक्षी संरक्षण स्थल है। अद्वितीय पक्षी संरक्षण स्थल कौन सा है जो कि विश्व धरोहर सूची में शामिल है? रणथंभौर, केवलादेव घना अभ्यारण्य, दर्रा, मरु राष्ट्रीय उद्यान। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, केवलादेव घन्ना अभ्यारण्य, जो कि विश्व धरोहर सूची में शामिल अद्वितीय पक्षी संरक्षण स्थल है। किसके लिए प्रसिद्ध है? पक्षी संरक्षण स्थल के लिए। राधे राधे।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संकटग्रस्त पादपों के नाम सूचीबद्ध किए जाते हैं। संकटग्रस्त पादपों के नाम सूचीबद्ध किए जाते हैं, किसमें लिखे जाते हैं? नीले आंकड़ों की पुस्तकों में, हरे आंकड़ों की पुस्तकों में, पीले आंकड़ों की पुस्तकों में या लाल आंकड़ों की पुस्तकों में। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी लाल आंकड़ों की पुस्तक में संकटग्रस्त पादपों के नाम सूचीबद्ध किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र स्थित है। राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र स्थित है तबीजी अजमेर में, लालगढ़ बीकानेर में या सेवर भरतपुर में। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए तबीजी अजमेर, जो कि राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, <clears throat> Banswara तथा कोटा के अतिरिक्त किस अन्य शहर में टसर विकास कार्यक्रम चल रहा है? बांसवाड़ा कोटा के अतिरिक्त कौन सा शहर है जिसमें टसर विकास कार्यक्रम चल रहा है? जयपुर, उदयपुर, जोधपुर, अजमेर। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option B, option B Udaipur. Udaipur में टसर विकास कार्यक्रम चल रहा है। पूछा जाए कि टसर विकास कार्यक्रम कौन से जिलों से संबंधित है? उदयपुर, बांसवाड़ा और कोटा, इनमें टसर विकास कार्यक्रम चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस खुशबूदार उपज के लिए के उत्पादन के लिए नागौर प्रसिद्ध है? कौन सी उपज है जिसके लिए नागौर प्रसिद्ध है, जो कि खुशबूदार उपज है? जीरा, मेथी, लहसुन, धनिया। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी मेथी, जो कि खुशबूदार उपज के लिए प्रसिद्ध है। नागौर जिले में सर्वाधिक उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, टंगस्टन का उत्पादन निम्न में कहाँ की खदान में सर्वाधिक होता है? टंगस्टन का उत्पादन निम्न में से कहाँ की खदान में सर्वाधिक होता है? डेगाना, गुज्जरवाड़ा, बांदर सीजड़ी या देवड़ा। तो फ्रेंड्स इनमें से जो सही उत्तर है वो हो जाएगा option number A, option A Degana. Degana tungsten उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान के किन जिलों में पोटास के अकूत भंडार मिले हैं? अकूत का मतलब अनुमान नहीं लगाया जा सकता कि कितना पोटास निकल सकता है, अकूत कूता नहीं जा सकता। श्री गंगानगर, बीकानेर, नागौर और झालावाड़, श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, सीकर और बारा, बीकानेर, चूरू, श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, बूंदी, भरतपुर और भीलवाड़ा। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option C, option C potash के अकूत भंडार बीकानेर, चूरू, श्रीगंगानगर और हनुमानगढ़ जिलों में पोटास के अकूत भंडार मिले हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोट मांगलोद क्षेत्र का संबंध किस खनिज से है? गोट मांगलोद का क्षेत्र का संबंध किस खनिज से है? रॉक फास्फेट, टंगस्टन, मैग्नीज या जिप्सम। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option D, option D gypsum. Got Manglod क्षेत्र में सर्वाधिक जिप्सम का उत्पादन होता है, जो कि नागौर जिले से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में तांबे का विशाल भंडार स्थित है। राजस्थान में तांबे का विशाल भंडार स्थित है डीडवाना क्षेत्र में, बीकानेर क्षेत्र में, उदयपुर क्षेत्र में, खेतड़ी क्षेत्र में। चित्र नहीं है दोस्तों, क्षेत्र है। नेक्स्ट, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी जो तांबे के विशाल भंडार हैं वो खेतड़ी क्षेत्र में पाए जाते हैं। कहां पर? खेतड़ी क्षेत्र में। चित्र नहीं है दोस्तों, यहां पर क्षेत्र है, खेतड़ी क्षेत्र में तांबे का विशाल भंडार है, जो कि झुंझुनू जिले से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन है, राजस्थान में स्टील ग्रेड चूना पाया जाता है। राजस्थान में स्टील ग्रेड चूना पाया जाता है चित्तौड़गढ़ में, सवाई माधोपुर में, अलवर और जैसलमेर या नागौर में। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option D, option D Jaisalmer और नागौर जिलों में स्टील ग्रेड चूना पाया जाता है। नेक्स्ट और स्पेशल क्वेश्चन है दोस्तों, हमारा स्पेशल क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा स्पेशल क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस जिले में प्राकृतिक गैस के भंडार हैं? राजस्थान के किस जिले में प्राकृतिक गैस के भंडार खोजे गए हैं? जैसलमेर, धौलपुर, बांसवाड़ा या बीकानेर। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर है उस आंसर को आपको हमारे Vinayak Safalta study YouTube channel पर जाकर आपको कमेंट्स बॉक्स में डालना है और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना है। बहुत बहुत धन्यवाद।